द्रोणाचार्य का पुत्र Ashwatthama.
इस फिल्म की स्टार कास्ट है भारी नहीं है हल्की।
ना जाने कब रिलीज होगी ये है kalki.
और मतलब लिटरली पिछले दो सालों से ना ऐसा वो कहते हैं ना च्युइंगम की तरह खींच दिया कि अब आएगी, अब आएगी, अब आएगी,
हाँ यार अब आएगी। दो साल हो गए हैं 2022 में कह रहे थे kalki आ, कुछ न कौन कितना आगे मैथ्स क्या है?
आ, आने वाली, आने वाली <laughs> 2898।
Two two eight two eight nine eight AD AD after death लगा दी जीसस क्राइस्ट।
हाँ, एडी, एडी। हम्म।
वो बिल्कुल सेक्युलर फिल्म है, हम बिल्कुल क्रिश्चियंस के बारे में ये इधर उधर नहीं कर रहे। ऑल्दो kalki जो अवतार है वो हिंदू लोगों का है, क्योंकि आ, मतलब ऐसा माना जाता है कि कलयुग में विष्णु जी का जो अवतार आएगा जो कि वो होगा।
भाई ये हम थोड़ा सा भटक रहे हैं, हम आ जाते हैं मूवी पे आ जाते हैं।
भटक गए मूवी क्या, अब teaser तो है ही बीस सेकंड का ना, थोड़ी तो इधर उधर की बात करनी पड़ेगी ना।
हाँ <laughs> हाँ, थोड़ा तो, थोड़ा तो घुसा देते हैं कुछ तो मैटर।
हाँ तो kalki जिनको नहीं पता, जो हमारे इधर उधर रिलीजन वाले दोस्त और फैंस देख रहे हैं, तो kalki वो अवतार है विष्णु जी का जो कलयुग जो अभी चल रहा है वो युग जब ये खत्म होने वाला होगा तो वो भगवान जी का अवतार आएगा जो कि सबको खत्म कर देगा या फिर सबको बचा लेगा, ऐसा कुछ होने वाला है।
हम्म।
तो इसके ऊपर एक मूवी बनाई जा रही है।
हाँ बिल्कुल, और जिसका अब जाके teaser रिलीज हुआ है, और teaser भी क्या है, मतलब उसमें एक कैरेक्टर जो है वो बताया है कि कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं ये, और वो कैरेक्टर है भाई साहब एकदम भारी भरकम।
हाँ, कैरेक्टर इंट्रोडक्शन, बिल्कुल।
और मैं बोलती हूँ कि सही किया कि पहले ये वाला कैरेक्टर इंट्रोड्यूस किया, भाई इतना भारी भरकम है Ashwatthama.
हाँ हाँ Ashwatthama, एक तो नाम इतना भारी Ashwatthama, ऐसा नहीं लगता कि किसी कैरेक्टर के पास कोई पावर है और वो पावर फेंक रहा है, हाँ, Ashwatthama.
हाँ। हाँ, मतलब बिल्कुल इंडियन सुपर हीरो अगर हम बोले तो।
हाँ बिल्कुल। और लिया किसको है इसके लिए? Amitabh Bachchan.
थोड़े थोड़े बेस के साथ बोलो ना।
Amitabh Bachchan.
<laughs> एक तो मुझे लगता है इनको ना बेस्ट वॉइस ओवर आर्टिस्ट का अवार्ड मिलना चाहिए, इतना तगड़ा।
बिल्कुल यार, मुझे लग रहा है भगवान की आवाज होगी ना तो वो Amitabh Bachchan जैसी होगी।
हाँ हाँ, फुल ऑन ऐसे बेस वाली, कैसे ना वाइब्रेशन होगी सारी आसपास।
हम्म हाँ, पूरे उसमें वाइब्रेशन हो गई। ओहो, उनकी वॉइस ओवर से ही चल जा रहा है मामला यार। और उनकी लुक जो बनाई है, अभी तक शक्ल नहीं दिखाई Amitabh Bachchan की।
हाँ हम्म, सिर्फ ऐसे इतनी इतनी आंखें दिखाई हैं, पट्टी पट्टी सारी है।
हम्म, मम्मी बने हुए हैं।
हाँ।
<laughs> अरे वो मम्मी नहीं, वो जो इजिप्ट वाले मम्मी, हाँ वो मम्मी बने हुए हैं वो।
<laughs> हाँ, दूसरे वाली मम्मी वो बनी।
और एक बच्चा आता है teaser के शुरुआत में जो कि पहले इंग्लिश बोलता है और फिर वो और ए, हमें लगा एक ही लैंग्वेज बोल रहा है, लेकिन इन्होंने बहुत रिसर्च करके
हम्म, हाँ हाँ, मैंने बहुत ही ऐसे बारीकी से पकड़ा और मैंने कमेंट सेक्शन जाके बेसिकली खोला और वहां पे मुझे पता चला कि वो सिर्फ एक भाषा नहीं बोल रहा है, वो काफी अलग-अलग भाषा बोल रहा है।
हम्म
लोग बोल रहे थे कि वाह यार क्या मल्टीलिंगुअल teaser है।
वाह, मल्टीलिंगुअल।
फिर मुझे समझ में आया।
तो वो मल्टीलिंगुअल सिर्फ साउथ इंडियंस के लिए है।
हाँ हाँ, हमारे
हम जो नॉर्थ इंडिया में बैठे हुए लोग हैं, हमें लग रहा है वो एक ही भाषा में सारी चीजें बोल रहा है यार।
वो एक ही भाषा में बोल गए। हाँ, वो तो सबटाइटल्स की वजह से हमारी हेल्प हो गई, वरना हम तो, हम तो इल्ले।
हाँ, इंग्लिश इल्ले, आपने को इल्ले वड़कम इल्ले, बस इतना ही आता है हमें।
<laughs>
तो हमें समझ आ गया कि वो कुछ बोल रहा है, लेकिन Amitabh Bachchan ने कहा कि नहीं, I will stick to Hindi.
हम्म, बिल्कुल।
<laughs> मैं द्रोणाचार्य का लड़का, तो Ashwatthama भी आपको थोड़ा सा एक हिस्ट्री लेसन दे देता हूँ।
<laughs> एक सेकंड, ये दिल्ली वाली भाषा के साथ द्रोणाचार्य का लड़का
<laughs> लड़का लड़का ही बोलते हैं आपके यहाँ साउथ इंडिया में क्या बोलते होंगे? बेटा। <laughs> अच्छा अच्छा बेटा।
बेटा, हाँ बेटा थोड़ा, हाँ।
तो द्रोणाचार्य जी का बेटा है <laughs> Ashwatthama, और उनको एक कर्स मिला होता है Mahabharata के टाइम पे कि वो कभी मर नहीं सकते।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो अब Amitabh Bachchan जी का कैरेक्टर भी यही है कि अब उस जी अब उस अवतार का, दसवें अवतार का आने का वक्त आ गया, यानी kalki के आने का वक्त आ गया।
हाँ, वो खुद को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। हम्म, हम्म।
ये उन्होंने अपने teaser में बता दिया। और वो अवतार होने वाला है कौन? प्रभास।
ये ये तेरे को पहले ही पता चल गया।
और kalki में हीरो तो प्रभास ही है ना।
हाँ, अक्खा इंडिया जानता है।
आय हाय आय भगवान, क्यों है ये? इस बंदे पे शूट एट साइट का ऑर्डर क्यों नहीं है अभी तक?
<laughs> मैंने लेकिन और मुझे ऐसा लग रहा है कि वो होता है ना कि इंसान एक बारी पाप कर लेता है, फिर पाप को धोने के लिए ना पश्चाताप करने के लिए फिर इंसान वही लीग की मूवी ट्राई करता है।
<laughs> हाँ हाँ,
तो प्रभास मुझे लग रहा है कि वही ट्राई कर रहे हैं।
क्या कर कि क्यों कर रहे हैं प्रभास यार? मतलब इनके मेरे को बाहुबली सिर्फ एक लौती अच्छी पिक्चर है बाहुबली, उसके बाद मैंने इनकी साहू देख ली, दिमाग खराब हो गया।
हाँ। हम्म।
आदि पुरुष देख ली और दिमाग खराब हो गया।
और मैं मैं बताऊं क्या है कि इनका लक ना मुझे ऐसा लगता है कि जो साउथ इंडियन मूवीज जहाँ पे थोड़ा मसाला भारी है ना, वहीं पे इनका लक चलता है।
हम्म हाँ हाँ, और जीरो यार, मेरे को तो साउथ इंडियन साउथ इंडियन सालार देख ली मैंने, कह रहे केजीएफ को बीट कर देगी, ये कर देगी, आय हाय बिल्कुल गंदी, <laughs> बिल्कुल गंदी पिक्चर, एक स्टार भी ना दूं, छी, बिल्कुल छी पिक्चर यार ना।
बॉलीवुड में कर नहीं पाए कुछ। हाँ। अच्छा, उसमें भी <laughs> छी छी। <laughs> हाँ।
साउथ इंडियन वो कह रहे हैं केजीएफ को बीट, केजीएफ तो आसपास भी नहीं भटकेगी, प्रशांत नील ही बना रहे थे वो पिक्चर भी, लेकिन बड़ी गंदी।
कहीं ऐसा तो नहीं हुआ कि बाहुबली बस एक गलती से वो हो गया, चलो।
उसमें मुझे लग रहा है कि ना बाकी सारे कैरेक्टर्स बहुत अच्छे थे, भल्ला,
हाँ, मतलब पूरी पूरी स्टोरी लाइन ने काम किया ना, अकेले उनके कैरेक्टर ने काम नहीं किया है।
हाँ दो, हाँ कि वो क्योंकि मेन जो हाइप बनी कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, सिर्फ बाहुबली के ऊपर नहीं थी वो, कटप्पा के ऊपर मूवी थी भाई, कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा,
हाँ। हम्म। हम्म। हम इसमें भी हम इसमें भी प्रभास को क्रेडिट नहीं देंगे।
नहीं दे रहे।
<laughs> नहीं।
हाँ उनके डायलॉग ही थोड़े कम थे। एक तो इतना लार्जर देन लाइफ सारे उनके सिनेमेटोग्राफी, इतने बड़े वीएफएक्स, वो पूरा शिवलिंग उठा के ले जा रहे हैं, म्यूजिक इतना बढ़िया बज रहा है।
हाँ। यार वीएफएक्स तो इसमें भी बहुत बढ़िया है, बहुत सही है, इसमें भी पूरा खेल खेल वो खेलने वाले हैं ऐसे।
हाँ यार kalki के बिल्कुल यार खिलाड़ी, क्या पता इस बार प्रभास अपने सारे पाप धो दे, लेकिन मेरे को उम्मीद तो ना बहुत, मतलब यहाँ <laughs> जब आपने इतनी बढ़िया स्टार कास्ट ले ली थी, इसमें आपको Kamal Haasan जी भी हैं, इसके अंदर Deepika Padukone भी हैं, इसके अंदर दिशा पाटनी भी है, और इसके अंदर Amitabh Bachchan तो है ही।
<laughs> आप चाहे कोशिश कर रहे हैं लेकिन हमें उम्मीद थोड़ी कम है। हाँ। दिशा पाटनी भी है। हम्म।
तो आप सोचो कितनी बड़ी स्टार कास्ट है, और आपने कुल मिला के हीरो लिया प्रभास को।
हम्म। व्हाट इज दिस?
मेरे को
मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि जो इन्होंने इतने ज्यादा डिसीजन चेंज किए ना कि 2022 से 2024 में कर लेते, अभी भी इनके पास मौका तो है कि, कि हाँ कि अगर अगर आप वीएफएक्स लगा रहे हो तो बस ऐसे चेहरा थोड़ा सा क्रॉप करके कुछ अगर कर सकते हो तो।
हाँ मुझे लग रहा है ये लोग ना खुद ही देख रहे हैं बैठ के फिल्म, कह रहे यार ये नहीं चलेगी, प्रभात के थोड़े और सीन काटो, यहां तक आ रही है बस प्रभास की शक्ल नहीं दिख रही फ्रेम में, प्रभास बस इतने आ रहे गले तक, उसको मम्मी बनाओ, इसके चेहरे पे एक्सप्रेशन तो आते नहीं है।
हर एक में पट्टियां बना दी है।
तो भाई देखो ऐसा सा teaser आया है एक बहुत, मतलब वीएफएक्स वाइज बहुत बढ़िया लग रहा है, थोड़ा साउंड के साथ आप अगर आप हेडफोन लगा के देखोगे तो बहुत मजा आएगा,
हाँ भाई बैकग्राउंड म्यूजिक बहुत बढ़िया है, बहुत सही।
शानदार जू जू हो रहा है, वो हो दिल खुश हो जाएगा देख के।
हम्म।
लेकिन मैं बस चाहता हूँ प्रभास अगर ना हो फिल्म में, लेकिन मेरे चाहने ना चाहने से क्या होता है।
लेकिन आपके जाने से क्या होता है?
<laughs> तो अगर आपने ये teaser अभी तक देख लिया है तो आप कमेंट करके बताइए कैसा लगा, और हमारी वीडियो कैसी लगी ये भी कमेंट करके आप बताइए जी।
हम्म। और कमेंट में ये भी बताओ कि प्रभास चलेगा या नहीं चलेगा, मतलब हमें ये सिर्फ हमको ऐसा लग रहा है या आपको भी ऐसा लग रहा है?
हाँ इतने बढ़िया राम जी थे ना मद्रासी <laughs> शेष ओ, बिल्कुल साउथ इंडियन डायलेक्ट, और उनके साथ साथ वो जो लक्ष्मण बने थे वो पंजाब के।
हम्म। <laughs> हाँ। हाँ। वो पंजाब के थे और भाई उनको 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 बताया हुआ था कि सिर्फ़ एक ही रिएक्शन गुस्सा गुस्सा करना है।
माते आपको किसने भेजा? हाँ, गुस्सा पूरे टाइम लक्ष्मण सिर्फ़ गुस्सा करेंगे।
हम्म और ये मुझे लग रहा था आधे दिल्ली दिल्ली के छोले भटूरे खा खा के ये वैसे जो डायलॉग्स निकले थे उनके मुँह से।
कमाल था। तो आदि पुरुष जिस हिसाब से फ्लॉप गई थी, क्या ये kalki भी उस हिसाब से फ्लॉप जाएगी या हिट हो जाएगी, ये आप कमेंट सेक्शन में बताइए। तब तक हम चलते हैं अगली एक बढ़िया वीडियो बनाने। मेरा नाम है प्रशांत और आप देख रहे हैं स्विच।
मेरा नाम है निकिता स्विच।